सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Suzlon Energy को लेकर। Suzlon Energy के अंदर आपने देखा होगा अभी प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान हमें लगभग तीन परसेंट के करीब तेजी देखने को मिली और स्टॉक ने एक न्यू बाउंड वीक हाई क्रिएट किया है, ये सबसे अच्छी बात है। तो चलिए जानते हैं डिटेल में भी। देखो क्वार्टर टू से रिलेटेड इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आते हुए नजर आए थे जो कि काफ़ी शानदार रहे हैं। प्लस आप लोग देखोगे अभी इसके क्वार्टर टू के नंबर भी आएंगे, ठीक है, क्वार्टर टू रिजल्ट्स भी आएंगे ना, लेकिन अभी तक आप लोग देखोगे उसकी जो डेट वगैरह वो अनाउंस नहीं हुई है। क्वार्टर टू की जो डेट है I think नवंबर में हमें देखने को मिल सकते हैं रिजल्ट इसके। तो बहुत सारे निवेशकों के कमेंट आते हैं रिजल्ट कब आएंगे कब आएंगे। भाई देखो जैसी डेट अनाउंस हो जाएगी वो आपको जरूर बता दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं डाटा वगैरह कैसा है और इसका कैसा इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आएगा, क्योंकि प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान हाई वॉल्यूम के चलते हमें सेलिंग आते हुए नजर आई थी स्टॉक में। ध्यान रखना मार्केट में भी फॉल बना था, लेकिन कल के दिन मार्केट में कैसा असर रहेगा वो ग्लोबल मार्केट से पता चल जाएगा। तो यहाँ पर हाई वॉल्यूम तीन सौ तिरासी मिलियन यानी अड़तीस लाख इकतीस अड़तीस करोड़ इकतीस लाख के करीब हाई वॉल्यूम हमें स्टॉक में देखने को मिली है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं डाटा जो काफ़ी शानदार रहा है। उससे भी पहले R S I M F I देख लीजिए जो कि स्टॉक को ओवरबोर्ड जोन में दर्शा रही है। 73 पर इसकी R S I, M F I seventy seven पर पहुंच चुकी है। 85 पर इसका पी रेशो भी पहुंच चुका है। ये भी एक नेगेटिव संकेत है क्योंकि हाई पी पर चला गया अभी स्टॉक है, ठीक है, तो उसका थोड़ा बहुत असर स्टॉक के ऊपर रहता है। तो चलिए अब देख लेते हैं डाटा वगैरह कैसा है। यहाँ से तो नेगेटिव संकेत है, बट डाटा वगैरह कैसा है उससे कैसे पॉजिटिव इफेक्ट आ रहे हैं, नेगेटिव इफेक्ट आ रहे हैं, वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी जो डाटा वगैरह देखने को मिला है वो कैसा है। प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी इसकी, इकतीस रुपये साठ पैसे प्रीवियस क्लोजिंग थी। ओपन हुआ इकतीस पैंतालीस, गिरावट के साथ ओपनिंग ली, फिर स्टॉक नीचे में गया इकतीस तक, ठीक है। फिर उसके बाद जो आप लोग देखोगे रिकवरी स्टॉक में बनी और लगभग तैंतीस रुपये पंद्रह पैसे का हाई स्टॉक ने लगाया। क्लोजिंग इसकी हमें भले ही आप लोग देखोगे भी लगभग बत्तीस पचास पर देखने को मिली है, यानी स्टॉक ने हाई लगाया था जो अपर सर्किट था, लेकिन लास्ट में स्टॉक थोड़ा बहुत टूटा है। लेकिन यहाँ पर आप लोग देखोगे एक बिग बाय ऑर्डर जो कि तकरीबन तिरानवे लाख क्वांटिटी का है। यह तिरानवे लाख क्वांटिटी का एक बाय ऑर्डर आया है। डिलीवरी पोजीशन शो नहीं हो रखा because ये स्टॉक एएसएम की फोर्थ स्टेज में गया ना भाई, तब से अब तक हमें जो है इसका डिलीवरी पोजीशन शो नहीं हो रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो अभी कोई भी डिलीवरी पोजीशन शो नहीं हो रखा है। तो यहाँ से देखो डाटा काफ़ी शानदार है, इफेक्ट पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा वो चलिए चार्ट्स पर देखते हैं। और वैसे भी मैंने आपको बोला था कि रिस्क लेना है तो ही जो अभी निवेशक रिस्की निवेशक है वो इस लेवल के ऊपर जो है अभी फोकस करिए।
लेकिन बहुत सारे ऐसे निवेशक हैं जो फ्रेश एंट्री के बारे में सोच रहे हैं, थोड़ा सा सावधानी के साथ चलना इस लेवल इस टाइम बहुत ज़्यादा सही रहोगे, ठीक है। लेकिन बाय होल्ड सेल आपको खुद को करना है, कोई भी डिसीजन लेना आपका खुद का डिसीजन होगा। मेरी तरफ से बाय सेल की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं इसका अब चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टॉक में एक ज़बरदस्त रैली काफ़ी टाइम से बरकरार है। लेवल्स मैंने आपको पीछे भी इसके बताए थे, सपोर्ट वगैरह सब कुछ। यहाँ पर उनतीस अस्सी का सपोर्ट बताया था ना पीछे प्रीवियस वीडियो में, वहाँ पर बोला था उनतीस पच्चीस को अगर ये उनतीस अस्सी को अगर नीचे में काट कर देखते हुए नजर आए तो स्टॉक से एग्जिट लेना आई थिंक सबसे बेस्ट रहेगा। लेकिन सेकेंडरी सपोर्ट है अट्ठाईस पच्चीस, जो आपको अच्छा लगे भाई वो पकड़ के चल सकते हो। अभी के टाइम आप लोग देखोगे पहला सपोर्ट रहेगा हमारा क्या, यहाँ से अगर देखें तो पहला सपोर्ट आपको पकड़ के चलना चाहिए आई थिंक इकतीस रुपये का, या इकतीस रुपये का पहला सपोर्ट, सेकंड रहेगा उनतीस अस्सी का, तीसरा रहेगा अट्ठाईस पच्चीस का। तो अभी के टाइम ये इसके सपोर्ट बन रहे हैं और जो फोर्थ है वो छब्बीस पच्चीस के आसपास के। तो क्वार्टर टू रिजल्ट्स अगर इसके अच्छे आते हैं तो स्टॉक के चांसेस रहेंगे फोर्टी, फोर्टी फाइव के आसपास जाने के, अगर रिजल्ट अच्छे रहते हैं तो। लेकिन जिस प्रकार से R S I M F I इसके ऊपर थोड़ा दबाव डाल रही है, उसका भी असर हमें स्टॉक के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर जो ना अभी चौतरफा सावधानी बरतने का सबसे सही टाइम है। आगे आपकी मर्जी भी आप क्या करना चाहो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए और ये जो लेवल्स मैंने आपको बताए हैं इन्हें बाय होल्ड सेल की रिकमेंडेशन मानकर न चलिए, ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपको जो समझने की ज़रूरत है, ठीक है। थोड़ा बहुत आप खुद भी यहाँ से जो ना भी सीखने के बारे में सोचिए, सीखिए, कमाइए पैसा। And thank you for watching the video.